वैसे देश के प्रधान मंतरी 15 अगस्ट को ही अचिहासिक लाल के लिए से राश्च दज फेहराते हैं लेकिन पीम मिरेंदर मोदी या परंपरा थोड़कर साल में दूसरी बात आज 21 अक्टूबर को तिरंगा फेहराएंगे दरसल 75 साल पहले 21 अक्टूबर 1943 के दिन सुबाश चंदर बोस ने आजाद भारत की पहली आएस्थाई सरकार बनाई थी उन्हें पीम की ये सरधान जली है इस मौके पर आजाद हिन फोज की सिपाही लाती राम और सुबाश चंद भोस की परिवार के सदसरी भी सामील होंगे यही नहीं सुबाश चंदर बोस और आजाद हिन फोज की यादों को सहजने के लिए पीम मोदी अंडमाननी को बार भी जाएंगे पीम इस यात्रा के दोरान सेलूरल जेल का भी निरिक्षन करेंगे जहां आजादी के परवानों को काला पानी की सजा दे कर रखा जाता था पीम मोदी ने बुद्धवार को इसकी गोशना एक वीडियो संदेश में की इस संदेश में पीम मोदी ने बोश समेथ उन व्यक्तियों का जिक्र किया जिनोंने सतंतता की लड़ाई में बढ़चल कर हिस्सा लिया पीम के मुताबिक कांग्रेस ने ऐसी सक्सियतों के योगदान को नजर अंदाज किया अभी हाल ही पीम मोदी ने हर्याना के रोतक में किसान नेता सर छोटू राम की 64 फिट उची प्रतिमा का नावर्ण किया था अब 31 अक्टूबर को प्रधान मंत्री मोदी विश्व की सबसे उची प्रतिमा स्टेचू आफ इनूटी का उधगाटन करेंगे बता दें यह प्रतिमा देश के लवपुरूस सरदार पटेल की है जो गुजरात ने बनी है इस प्रतिमा के साथ ही सेष्ट भारत भावन की भी सुरुवात की जाएगी माना जा रहा है कि इन महापुरूसों को याद कर पीम मोदी राजनीतिक संदेश भी देना चाहते हैं हाना कि कांग्रेस की ओर से अक्सर इसकी अलोचना करते हुए आरोप लगाया जाता है कि पीम और बीजेपी उनके प्रतिक महापुरूसों को हतिया रहे है सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और हर अपडेट पाने के लिए बैल आइकन को दबाएं